जय हिंद दोस्तों, बिहार होम गार्ड भर्ती 2009 और 2011 से संबंधित दो महत्वपूर्ण न्यूज खबर लेकर आ गया हूं, जो कि इस वीडियो में आप सभी को जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, क्या है खबर, क्या है अपडेट, किस लिए यह न्यूज खबर आ रही है, आपको ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। क्योंकि दोस्तों मेरे जो वीडियो है उसका इंतज़ार आप लोग काफ़ी दिनों से कर रहे हैं, जो कि होम गार्ड भर्ती से संबंधित। तो दोस्तों दो न्यूज खबर निकल कर आ रही है जो कि आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं। तो सिर्फ वीडियो में आप शुरू से लास्ट तक बने रहे। अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें, क्योंकि यहां पर जो भी जानकारी आपको दी जाती है बिल्कुल सही और सटीक। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और दोनों न्यूज़ खबर को जानते हैं। दोस्तों पहला यहाँ पर न्यूज़ खबर आप देख सकते हैं, जैसे ही बिहार होमगार्ड अभ्यर्थी का धरना डालिएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, एक दिन पहले के यानी कल का यह न्यूज़ है। बारह वर्ष बीत जाने के बाद भी होमगार्ड अभ्यर्थी की बहाली प्रक्रिया आरंभ नहीं, यहाँ पर देख सकते हैं जो अभ्यर्थी है आंदोलन कर रहे हैं। तो दोस्तों कहाँ से यह खबर आ रही है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं पूरी डिटेल्स में यहाँ दिया गया है। दोस्तों बेतिया जिला के काफ़ी अभ्यर्थी जो हैं परेशान हो गए हैं, कभी पटना में धरना तो कभी दोस्तों बेतिया में जिला आपको वहाँ पर दिया जा रहा है, लेकिन कोई इनका आवाज़ सुनने वाला नहीं है, इनका नहीं कोई हेल्प भी करने वाला है कि इनका भर्ती होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों लगभग बारह साल अब होने जा रहा है, अभी तक बहुत से ऐसे ज़िले में हैं जो कि भर्ती अच्छा से नहीं हुआ है, ज्वाइनिंग नहीं हुआ है, तो कहीं वेटिंग लिस्ट में अभ्यर्थियों को रखा गया है। इस प्रकार से दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर गृह रक्षक वाहिनी के जवानों की बहाली प्रक्रिया बारह वर्ष बीत जाने के बाद भी अब तक जिला प्रशासन आरंभ नहीं कर सका। इससे विक्षुब्ध होकर दर्जनों संख्या में होमगार्ड अभ्यर्थी बेतिया संग्रहालय प्रवेश द्वार पर अनिश्चित काल अनशन पर बैठे हैं। यानी दोस्तों अभ्यर्थी क्या करे, कहाँ जाए दोस्तों, किसके पास जाए, क्योंकि ना मुख्यमंत्री सुनते हैं ना उप मुख्यमंत्री, और अधिकारी लोग तो बिल्कुल एक परसेंट सुनता नहीं है। तो दोस्तों यह अभ्यर्थी कहाँ जाए, यह लोग बाहर कमाते थे, अपना रोजी रोजगार चलाते थे, वो भी छोड़कर घर पर आ गए कि एक चलिए आपको थोड़ा बहुत अच्छा जॉब मिल जाए। क्योंकि दोस्तों आपको समझते हैं बिहारी जब बाहर जाता है तो उसे बहुत कुछ झेलना पड़ता है। एक तो बहुत कोई बिहारी बीमारी इस प्रकार से बातों से संबोधित करते हैं, और जहां जाते हैं वहां भी दोस्तों ताड़ना करता है, परेशान लोग करते हैं। तो दोस्तों यहां पर ये लोग आकर तैयारी भी करने और इस समय उन लोग के पास भूखमरी के कगार पर आ गए हैं। तो इस पर सरकार की भी सोचना चाहिए। दोस्तों सभी सरकार आती है अपने लाभ के लिए, आपके लाभ आप दूसरे का लाभ नहीं सोचती है। यहाँ पर जो जनता है, जो इस प्रकार से बेरोजगार व्यक्ति हैं, वह काफ़ी दोस्तों निराश हो जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यह न्यूज़ खबर आपको कल की है। यहाँ पर देख सकते हैं चार आपको मई 2023 का खबर है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको जो भी होती है। यहाँ पर देख सकते हैं होमगार्ड अभ्यर्थी रिक्शा चलाने का विवश हैं। इस प्रकार से दोस्तों कह रहे हैं कि यहाँ पर बेरोजगारी इतना हो गई है बिहार में कि जो अभ्यर्थी हैं कुछ काम करके अपना गुजारा अब चला रहे हैं। क्योंकि दोस्तों आपको नवंबर 2021 में सूचना आई थी कि जितने भी होमगार्ड भर्ती है वो जल्द से जल्द किया जाए छः माह के अंदर, लेकिन अभी तक कहीं भी अच्छा से भर्ती नहीं हुआ है। तो दोस्तों एक यह खबर थी। उसके बाद सेकंड खबर चलिए हम जानते हैं। गूगल में सर्च करने पर दोस्तों बहुत सारा खबर मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर जैसे ही सर्च कीजिएगा तो एक और खबर दोस्तों यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर देख देख सकते हैं हिंदुस्तान द्वारा आपको प्रकाशित किया गया होमगार्ड के लिए चयनित अभ्यर्थियों ने समादेष्टा से मुलाकात की। यानी दोस्तों अभ्यर्थी काफ़ी परेशान है, कभी समादेष्टा से कभी उप मुख्यमंत्री के पास ट्वीट करते हैं, लेकिन कोई सुनता नहीं है दोस्तों। हम भी करके बहुत बार थक गए हैं और अधिकारी का डांट भी हमें खाना पड़ता है, क्योंकि आप लोग के लिए दोस्तों हम तो आवाज़ हमेशा उठाते हैं, फ़ोन करते हैं आपके जिला अधिकारी, लेकिन दोस्तों वह कहते हैं पेपर देखते रहिए या आपको निकलेगा तो बताया जाएगा। इस प्रकार से टालो टाल देते हैं बातों को और दोस्तों भर्ती नहीं होती है। दोस्तों देखिए भागलपुर से यहाँ पर आ रहे होमगार्ड के लिए चयनित नौगछिया के अभ्यर्थी ने शुक्रवार को जिला समादेष्टा से मुलाकात किया। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों छः मई का खबर है जो कि एक बजकर तीन मिनट पर भागलपुर से यहाँ पर देख सकते हैं होमगार्ड के लिए चयनित नौगछिया के अभ्यर्थियों ने शुक्रवार को जिला समादेष्टा से मुलाकात की। उन अभ्यर्थियों का कहना है कि इन उनका चयन हो चुका है, पर उनका नाम जो आपका वेटिंग लिस्ट प्रतीक्षा सूची में डाल दिया गया है। उनका मांग है थी कि चयन की बाकी प्रक्रिया जल्द से पूरी की है। यानी दोस्तों जो वेटिंग लिस्ट में है उनका कहना है कि जल्द से जल्द हम लोग को ज्वाइनिंग कराया जाए। और बिल्कुल बात सही है दोस्तों, सीट भी बचा हुआ है तो उसमें करा देना चाहिए। अब क्या है दोस्तों रूल और नियम आप लोग जानते होंगे, क्योंकि दोस्तों सही ढंग से माइन मैं जानता हूँ कि बिहार में कहीं पर भी भर्ती नहीं हुआ है। तो दोस्तों यह खबर कैसी लगी ज़रूर कमेंट करें और आपके लिए दोस्तों हमेशा मैं आवाज़ उठाता रहूँगा जब तक आप सभी संतुष्ट न हो जाएं, क्योंकि दोस्तों हमारा काम है आवाज़ उठाना और सरकार से दोस्तों हम तो लड़ाई नहीं कर सकते हैं, इसलिए कि दोस्तों जब सही आवाज़ सही बात कहने पर सरकार जेल में भी डाल देती है बहुत लोगों को। इसलिए दोस्तों आप लोग अच्छे से आवाज़ उठाते रहिए, हमारा भी काम है कि आपको आपका हेल्प सपोर्ट करते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, नमस्कार।